कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आज का मुद्दा बहुत अहम है क्योंकि इस मुद्दे में हम देश की ऐसी पार्टी की चर्चा करने वाले हैं जिस पार्टी का अस्तित्व दशकों पुराना है। अगर ये जो Congress Party की अगर बात करें तो Congress Party की जो एक शुरुआत जो कि भारतीय स्वतंत्रता से पहले थी, 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई। और उसके बाद अगर जो मुख्य धारा में कांग्रेस आई, मुख्य व्यवस्था में कांग्रेस आई, वो आई जब 15 अगस्त 1947 को कांग्रेस के द्वारा देश में सरकार बनाई गई। जब हमारा देश आज़ाद हुआ उसके बाद कांग्रेस द्वारा यहाँ पर लगातार शासन किया गया, क्योंकि कोई पार्टी उस समय इतनी अस्तित्व में नहीं थी, इस स्थिति में नहीं थी कि कांग्रेस का सामना कर पाए। और Congress Party ने हमारे देश पर दशकों राज किया। दशकों इसलिए बोलूंगा क्योंकि चाहे गठबंधन के चलते चाहे स्वतंत्र पार्टी के चलते लगातार कांग्रेस सत्ता में बनी रही। मैं मानता हूं बीच में परिवर्तन जरूर हुए, पर वहां पर भी कांग्रेस मुख्य सहयोगी दल की भूमिका में रही। तो कुल मिला के चाहे गठबंधन के रास्ते चाहे स्वयं के व्यवस्था के चलते कांग्रेस ने देश पर दशकों राज किया और सरकार बनाती रही। पर वही कांग्रेस की अगर बात करें जिसमें एनी बेसेंट महिला अध्यक्ष रही, इंदिरा गांधी जो कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री हैं दशकों रही, अध्यक्ष रही। इसके बाद सोनिया गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष बनी, उसके बाद राहुल गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष बने और 2009 में जो चमत्कारी प्रदर्शन था वो राहुल गांधी की अगुवाई में हुआ था। और उसके बाद से लगातार हम देख रहे हैं कि कांग्रेस पर अध्यक्ष पद का कभी कार्यवाहक रहता है, कभी कार्यवाहक नहीं रहता है और पसोपेश बरकरार है। और साथ ही साथ असंतुष्टि की जो स्थिति है वो भी लगातार कांग्रेस में चली आ रही है। असंतुष्टि इसलिए बोलेंगे कि यहां पर जिस तरह से जी तेईस का ग्रुप बना हुआ था और उस ग्रुप के चलते कांग्रेस के बड़े-बड़े नेताओं ने कांग्रेस का साथ छोड़ा। कुछ समय पहले कपिल सिब्बल ने कांग्रेस से अलविदा कह के समाजवादी पार्टी की तरफ से राज्यसभा सांसदी ग्रहण कर ली। उसके बाद अभी हाल के दिनों में आपको बता दूं कि गुलाम नबी आजाद जो कि कांग्रेस के वयोवृद्ध और बड़े नेताओं में एक माने जाते हैं, उन्होंने भी कांग्रेस की नीतियों से, कांग्रेस की व्यवस्थाओं से, आज की कांग्रेस की स्थिति से मुंह मोड़ते हुए अपने आप को अलग कर लिया। हालाँकि अभी किसी पार्टी में गए नहीं है, पर उनका कहना है भविष्य में हम कोई पार्टी का गठन ज़रूर करेंगे। ये तो रही असंतुष्टि की बात, कहीं ना पर कहीं कहीं ना कहीं यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कांग्रेस के लिए नए अध्यक्ष की जो दरकार है वो अभी भी हमारे सामने बनी हुई है। हालाँकि पार्टी के द्वारा ये कहा जा रहा है कि नवंबर में कांग्रेस को नया अध्यक्ष मिल जाएगा। अब ये अध्यक्ष गांधी परिवार से होगा या कोई अन्य होगा या जमीन से जुड़ा कोई बड़ा नाम होगा, ये तो फिलहाल आने वाला वक्त बताएगा। पर एक बात तो स्पष्ट है कि जिस तरह से कांग्रेस में इस समय असंतुष्टि का भाव पनप रहा है, जिस तरह से यहाँ पर आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है, जिस तरह यहाँ पर चर्चाएँ हो रही हैं, जिस तरह यहाँ पर लोगों में कांग्रेस के प्रति जो एक प्रेम होता था, निष्ठा होती थी, उसमें कमी आ रही है, तो वो कांग्रेस की स्थिति खराब होती जा रही है। वो कांग्रेस जो सैतालीस में स्वतंत्रता के बाद भारत की सबसे बड़ी पार्टी रही, वो कांग्रेस जिसने 16 आम चुनावों में कांग्रेस ने छह बार पूर्ण बहुमत हासिल किया, वो कांग्रेस जो संगठन के रूप में या स्वयं बड़ी पार्टी के रूप में उनचास साल सत्ता में रही, वो कांग्रेस जिसकी स्थापना ए ह्यूम ने की, वो कांग्रेस जिसमें एनी बेसेंट, इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी जैसी महिला अध्यक्षों ने भी कार्यभार संभाला। अब यहाँ पर जो एक समय है वो समय धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा था और लगातार पशुपोष की स्थिति बनी हुई थी और वो पशुपोष की स्थिति अब माना जा रहा है कि जब 19 में लोकसभा चुनाव में हार के बाद राहुल गांधी ने इस्तीफा दिया तो उसके बाद सोनिया गांधी कार्यवाहक अध्यक्ष की पद पर आसीन है, पर उसके बाद भी कांग्रेस में संगठन की जो मजबूती है वो कहीं ना कहीं क्षीण है। चौबीस का चुनाव है, बड़ी रणनीति है, बूथ स्तर पर कैसे मजबूत करना है, नाराज नेताओं के बीच तालमेल कैसे बैठाना है, संगठन को मजबूत कैसे करना है, लोगों को विश्वास कैसे दिलाना है कि कांग्रेस ही वो पार्टी है जो आने वाले समय में बीजेपी को सत्ता से हटाकर खुद सत्ता पर बैठ सकती है। पर यह विश्वास दिलाना अपने आप में एक फिलहाल मेघ मरीचिका है कि दिख तो रहा है पर दिखेगा कैसे, होगा कैसे, किसी को नहीं पता। अब स्थिति इसलिए गंभीर है क्योंकि गंभीरता की यहाँ पर एक पराकाष्ठा है, वो बढ़ती चली जा रही है। अगर हम बात करें कि कांग्रेस की जो इतिहास है बहुत पुराना है और मैंने आपको बताया अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में इसकी शुरुआत हुई थी। उसके बाद से कांग्रेस उन्नीस सौ चालीस में जब देश आज़ाद हुआ था उसके बाद सबसे बड़ी पार्टी बनी।
उनचास साल तक कांग्रेस केंद्र सरकार का हिस्सा बन के पार्टी में रही, कभी गठबंधन कभी स्वयं रही। तीन तीन महिला अध्यक्ष कांग्रेस में रहे। राहुल गांधी ने गांधी परिवार के अध्यक्ष के रूप में सबसे लंबा कार्यकाल किया। इंदिरा गांधी जैसी पूर्व प्रधानमंत्री थी जो कांग्रेस के अध्यक्ष भी रही। पर यहाँ पर जो सबसे व्यस्त और चिंता योग्य बात यह है कि कांग्रेस की स्थिति अब धीरे धीरे बेहतर की तरफ बढ़ने की स्थिति हो रही है, पर होगी कैसे, उसका आधार कैसे होगा? अभी आपने देखा कि प्रियंका गांधी वाड्रा जो कि कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव हैं, उन्होंने उत्तर प्रदेश चुनाव में कमान संभाली। कमान संभालने के बाद लड़की हूँ लड़ सकती हूँ का नारा दिया, तमाम तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और जैसे हमने बताया कि लखीमपुर और तिकुनिया कांड हुआ तो उसमें भी उन्होंने एक मजबूत विपक्ष की भूमिका निभाई थी प्रियंका गांधी ने, और वहां पर बेहतर काम किया था और गई थी वहां पर पीड़ित परिवार से मिली। और एक माना जा रहा था कि प्रियंका गांधी आने वाले समय दो हज़ार बाईस के चुनाव में मजबूत विपक्ष के रूप में सामने आएंगी, पर सारे कयास धरे के धरे रह गए, क्योंकि जो शुरुआत हुई थी वो शुरुआत अंत में नहीं बदल पाई, क्योंकि जो तेजी, जो व्यवस्था, जो गंभीरता तिकुनिया कांड में दिखी थी वो गंभीरता आने वाले चुनाव में नहीं दिख पाई और लेट लतीफी इतनी हुई, संगठन में इतनी ज्यादा संतोष रहा, टिकट बंटवारे में तमाम चीजें खराब रही और जो संकल्प पत्र जारी किया उसको भी जारी करते करते काफी समय लगा दिया, तब तक चीजें हाथ से निकल चुकी थी। क्योंकि बीजेपी जैसी पार्टी को हराने के लिए आपको हमेशा इलेक्शन मोड बनाना पड़ेगा, जो कि बीजेपी की परंपरागत व्यवस्था रही है। बीजेपी हमेशा से परंपरागत व्यवस्था यानी इलेक्शन मोड पर रहती है, एक चुनाव खत्म होने के बाद दूसरे चुनाव की तैयारी, और ये व्यवस्था फिलहाल कांग्रेस में नजर नहीं आ रही। अब आप कहेंगे कि इस व्यवस्था के लिए आधार क्या है? इस व्यवस्था का आधार यह है, जब मार्च में उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव का परिणाम आया था तो उत्तर प्रदेश के तत्कालीन प्रदेश अध्यक्ष यानी अजय कुमार लल्लू, उन्होंने इस्तीफा दे दिया था और मार्च से लेकर अब तक यानी सितंबर की शुरुआत हो चुकी है और अब तक कांग्रेस को प्रदेश अध्यक्ष नहीं मिला। दो महीने बाद निकाय चुनाव की उम्मीद है, उसके बाद अगले साल के बाद चौबीस का चुनाव है, यानी अगर हम एक व्यवस्थित रूप से मान लें तो दो हज़ार चौबीस के चुनाव में केवल केवल डेढ़ साल का समय बाकी है। और डेढ़ साल के समय में अगर हम अभी तक अपने प्रदेश अध्यक्ष नहीं बना पाए हैं उत्तर प्रदेश में, वो उत्तर प्रदेश जहां से ही केंद्र की सत्ता का रास्ता जाता है, वो उत्तर प्रदेश जो केंद्र सरकार की बात करें तो उसमें सरकार बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता आता है। उस उत्तर प्रदेश में अगर आपका छह महीने तक प्रदेश अध्यक्ष ही नहीं रहेगा तो जो संगठन को संभालेगा कौन?
और ये बात केवल उत्तर प्रदेश में नहीं है, ये बात कांग्रेस में, राष्ट्रीय अध्यक्ष में भी है कि वहाँ पर सोनिया गांधी कार्यवाहक अध्यक्ष रहे हैं और अभी भी कांग्रेस में स्थायी अध्यक्ष का पद जो है वो खाली है। चर्चा होती है कौन बनेगा, बड़े बड़े नाम सामने आते हैं और बड़े बड़े नाम सामने आते आते फिर विराम लग जाता है और फिर एक तरह के स्टेटमेंट और तमाम तरह के बयान जारी हो जाते हैं कि नवंबर तक कांग्रेस को राष्ट्रीय अध्यक्ष मिल जाएगा, पर नवंबर तक देर और। हम जितना अपने आप को लेट करेंगे, जितना इंतजार करेंगे, जितना हम समय लगाएंगे, उतना ही बीजेपी मजबूत होती चली है। कि बीजेपी है, मैंने आपको बताया, हमेशा इलेक्शन मोड में रहती है और जितना हम समय लगाएंगे उतना आने वाले समय के लिए नुकसानदेह है, जाहिर सी बात है। क्योंकि अगर भारतीय जनता पार्टी जैसी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी को आपको हराना है तो सबसे पहले आपको उससे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, और जो फिलहाल अभी कांग्रेस में कहीं नज़र नहीं आ रही, ना एजेंडा है, ना व्यवस्था है, ना राष्ट्रीय अध्यक्ष की घोषणा हुई है, ना उत्तर प्रदेश में प्रदेश अध्यक्ष की घोषणा हुई है, सब फिलहाल पद खाली चल रहा है। और इन व्यवस्थाओं से कोई नहीं समझ सकता है कि आने वाले समय में कांग्रेस का क्या स्थिति होने वाली है। स्थिति इसलिए बोलूँगा कि विधानसभा चुनाव में आपने हसर देखा, उसके बाद अब निकाय चुनाव में होने वाला है। अभी तक प्रदेश अध्यक्ष का पद की घोषणा नहीं हुई है, नवंबर दिसंबर में निकाय चुनाव है। उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव बहुत अहम होते हैं क्योंकि माना जा रहा है कि चौबीस के चुनाव के पहले का ये सेमीफाइनल है। हालांकि मोहल्ले का चुनाव होता है, पर निश्चित रूप से ग्राम पंचायत, नगर पंचायत और जो शहर की सरकार होती है, ये शहर की सरकार भी डिसाइड कर देती है कि आने वाले समय में केंद्र में सरकार कौन बैठेगी। हम किसी चुनाव को हल्का नहीं मान सकते और बीजेपी कतई नहीं मानती है। पर अगर चुनाव को आप हल्का ले रहे हैं, इसको गंभीरता नहीं ले रहे, कहीं ना कहीं आपकी बहुत बड़ी भूल है और इस भूल का खामियाजा आपको आने वाले समय में चुकाना भी पड़ेगा। अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मेरा किसी पार्टी पे कोई आक्षेप नहीं है। मैं कांग्रेस की व्यवस्था पर, मैं कांग्रेस की रणनीति पर, मैं कांग्रेस की नीति पर कोई यहाँ पर आक्षेप नहीं लगा रहा हूँ। पर मेरा मानना यह है कि अगर आप चाहते हैं, अगर आप जनता की बात करते हैं, अगर जनता के लिए संघर्ष करते हैं, अगर आप जनता के लिए हित करना करना चाहते हैं, अगर आप सत्ता परिवर्तन करने की इच्छा रखते हैं, तो आपको उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, आपको उसके लिए रणनीति बनानी पड़ेगी, आपको उसके लिए जल्द से जल्द अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष पद की घोषणा करनी पड़ेगी, आपको उसके लिए उत्तर प्रदेश में जल्दी से जल्द प्रदेश अध्यक्ष घोषणा करना पड़ेगा, क्योंकि अस्सी लोकसभा सीट है और लगभग लगभग अस्सी लोकसभा सीट में ये डिसाइड हो जाता है कि आने वाले जो चुनाव है उसमें सरकार किसकी बनेगी। अगर हम प्रयास नहीं करेंगे, अगर हम व्यवस्थाएं नहीं रखेंगे, अगर हम अपने असंतुष्टों को नहीं मनाएंगे, तो कहीं ना कहीं ये सबसे बड़ा फेलियर साबित होगा।
यहाँ पर कांग्रेस जैसी पार्टी जैसे देश में दस को राज किया है, आज स्थिति ये है कि उसके लोग उसके नीचे संतुष्ट नहीं है, उनके वयोवृद्ध नेता उनके नीचे संतुष्ट नहीं है, उनके जो खासम खास हैं वो इनके नीचे संतुष्ट नहीं है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर गलतियाँ हैं, कहीं ना कहीं यहाँ पर जो आम कार्यकर्ता है, आम नेता है, उसकी पहुँच केंद्रीय नेतृत्व नहीं पहुँच पा रही है। और ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसे कई बयान अभी हाल के दिनों में नेताओं तक आए हैं। उन्होंने कहा है कि अगर आप चाहें कि कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व से मुलाकात कर लें तो ये जल्दी संभव नहीं होता। जब संभव नहीं होगा तो ना विचारधारा दी जा सकेगी, ना यहाँ पर उपाय बताए जा सकेंगे, ना यहाँ पर चर्चा होगी, ना विमर्श होगा और ना ही रणनीति बन पाएगी। क्योंकि रणनीति बनाने के लिए, विचार विमर्श करने के लिए, एक नीति बनाने के लिए, एक व्यवस्था बनाने के लिए आपको एक दूसरे से मिलना पड़ेगा। और जब तक निचले दर्जे से ले, नेता से लेके और हमारे वयोवृद्ध नेता या हमारे द्वितीय पंक्ति के नेता अगर हमसे नहीं मिल पाए तो कहीं ना कहीं ये व्यवस्था खराब होती नजर आ रही है। क्योंकि अगर हम महिला हों, लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ को नारा दे सकते हैं, हम आगे बढ़ने की बात कर सकते हैं, हम महिलाओं को आगे बढ़ाने की बात कर सकते हैं, हम अपने एजेंडे के तहत 40% महिलाओं को उत्तर प्रदेश के चुनाव में टिकट दे सकते हैं। तो हमको अब अपने कुछ एजेंडे Congress Party के लिए बनाने पड़ेंगे। ये एजेंडे पार्ट जनता के लिए नहीं, बल्कि आपको कुछ एजेंडे, कुछ नीति अपनी पार्टी के लिए बनानी पड़ेगी, जिससे आने वाले समय में पार्टी उस आधार पर खड़ी हो सके। कि कांग्रेस ऐसी पार्टी है जिसने देश में दस को राज किया है और कांग्रेस नया नाम नहीं है। कांग्रेस को बताना कोई नया नाम नहीं है। नीतियाँ, विकास, आज जो भी हम चीज़ देखते हैं, तमाम ऐसी संकल्पनाएं हैं, तमाम ऐसे आविष्कार हैं, तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो कांग्रेस के द्वारा देश में लाई गई और इसको सभी लोग जानते हैं। पर वही कांग्रेस आज पिछड़ती नजर आ रही है, वही कांग्रेस आज देश के सबसे बड़े आबादी वाले राज्य में सीटें नहीं मिल पाती है, वही कांग्रेस आज अपनों से दुखी है, वही कांग्रेस आज जिससे अपने दुखी है, और वही कांग्रेस आज जिसमें आज भी हम चर्चा करते हैं कि कैसे हम आने वाले समय में लड़ेंगे विश्व की सबसे बड़ी पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी से। क्योंकि अगर चीजें बेहतर नहीं करेंगे, अगर आप समय अनुरूप अपना अध्यक्ष नहीं बनाएँगे, अगर समय अनुरूप आप उत्तर प्रदेश में अध्यक्ष की घोषणा नहीं करेंगे, अगर समय अनुरूप आप अपना एक एजेंडा लेके नहीं आएँगे, अगर समय अनुरूप आप एक व्यवस्था के चलते एक बात जनता के बीच सामने नहीं ले पाएँगे कि अगर हमें सरकार आती तो हम क्या करेंगे, क्या हम अलग करेंगे, और ये कांग्रेस पिछली कांग्रेस से किस तरह अलग होगी, ये कांग्रेस की नीतियां पिछली कांग्रेस की नीतियां कैसे अलग होंगी, और ये कांग्रेस इस बार क्या कुछ नया करने वाली है जो अब तक देश को नहीं मिला, तब तक आप उम्मीद नहीं कर सकते कि आने वाले चुनाव में हम बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे।
आने वाले समय में ये जो राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद है, कांग्रेस परिवार के किसी व्यक्ति को मिलता है या किसी अन्य व्यक्ति को मिलता है, ये वक्त बताएगा। पर कांग्रेस में केवल अध्यक्ष पद तक ही व्यवस्था सीमित नहीं रहनी है। आपको कांग्रेस में नीतियां में बदलाव करना पड़ेगा, आपको व्यवस्थाओं में बदलाव करना पड़ेगा, आपको अपनों को मनाना भी पड़ेगा, आपको जो आपसे संतुष्ट हैं उनको संतुष्ट भी करना होगा, आपको नीतिगत विचार भी करने पड़ेंगे, आपको अपने हर कार्यकर्ता तक पहुंच बनानी पड़ेगी। जब हर कार्यकर्ता की पहुंच आप तक हो जाएगी तभी आप दोबारा सत्ता में आने का सपना सजो सकते हैं। जब तक आप बूथ स्तर पर मजबूत नहीं होंगे, संगठन स्तर पर मजबूत नहीं होंगे, आपकी यह प्रक्रिया नहीं चलेगी और लगातार सतत प्रक्रिया ही आपको लक्ष्य तक पहुंचाती है। और बिना सतत प्रक्रिया के केवल अंतिम समय पर अगर आप जागरूक होंगे, जैसे कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में जागरूक हुए थे, तो परिणाम वही रहेगा जो उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में आया था। पर अगर आप चाहते हैं कि आप केंद्र की सत्ता पर बैठे या केंद्र की सत्ता पर कुर्सी विराजमान होना चाहते हैं, उसके लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, नीतियाँ बनानी पड़ेगी और आपको विश्व की सबसे बड़ी पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए उससे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, जो फिलहाल अभी धरातल पर नज़र नहीं आ रहा है। अगर हम कुछ चाहते हैं, अगर कांग्रेस चाहती है कि बदलाव हो, तो बदलाव के लिए व्यवस्था जरूरी है, व्यवस्था के साथ मेहनत जरूरी है और मेहनत के साथ परिवर्तन जरूरी है, चाहे संगठन में हो, चाहे पद में हो, चाहे अध्यक्ष पद में हो, चाहे राष्ट्रीय अध्यक्ष पद में हो और चाहे विचार में हो। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। तब तक के मुझे यानी गौरव श्रीवास्तव को दीजिए अनुमति। नमस्कार। ठीक है।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV.